गुड मॉर्निंग एवरीवन आज का लेक्चर नंबर एट है और आज हम लोग देखने वाले डेटा मॉडल है ना? डीबीएमएस में डेटा मॉडल क्या होता है? तो मैंने आप लोग को बताया हुआ था कि डीबीएमएस बेसिकली हम लोग बनाते हैं डेटाबेस ठीक है? सपोज this is database और इसमें ना हम ऐसे टेबल्स बनाते हैं। डेटाबेस में हम, है ना बेसिकली रिकॉर्ड्स का कलेक्शन है और उन रिकॉर्ड्स को ऑर्गेनाइज कैसे करते हैं हम लोग? ऐसे टेबल्स के फॉर्मेट में, है ना, किसी डेटाबेस को बनाते हैं, ठीक है। तो ये जो टेबल्स बनते हैं ना, वो एक दूसरे से कैसे इंटरलिंक्ड होते हैं, है ना। तो डेटाबेस बनाने के ब्लूप्रिंट या स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं डेटा मॉडल, है ना। कैसे ये सारे रिकॉर्ड्स एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं, उन्हें कैसे स्टोर किया जाता है, तो उस स्टोर करने के तरीके को डिस्क्राइब करने वाला जो मॉडल होता है उसे ही हम लोग डेटा मॉडल कहते हैं। DATABASE MODEL यह बताता है कि डेटा को डेटाबेस में किस तरीके से रखा गया है। हमको दिखता कुछ है लेकिन अंदर उसके अरेंजमेंट्स कुछ अलग ही रहते हैं। जैसे हम किसी होटल या रेस्टोरेंट में खाने जाते हैं तो सबसे पहले मेनू देखते हैं, है ना। तो उस मेनू में भाई, है ना, जैसे कि ब्रेकफास्ट के लिए क्या क्या है, है ना, लंच के लिए क्या क्या है, डिनर के लिए क्या क्या है, ऐसे कैटेगरी दिखता है हमको, है ना। वो उसके अंदर जो फूड्स होते हैं उनके आइटम्स का अरेंजमेंट दिखता है। तो उसी तरीके से डेटा मॉडल होता है, है ना। डेटा को स्टोर करने का अरेंजमेंट या तरीका जो है वो DATABASE MODEL कहलाता है। डेटा मॉडल यह डिस्क्राइब करता है कि डेटा एक दूसरे से किस प्रकार जुड़े रहते हैं एवं उनके मध्य में रिलेशनशिप कैसी है। डेटा मॉडल हमें यह भी डिफाइन करता है कि किस प्रकार डेटाबेस का लॉजिकल स्ट्रक्चर बनाया गया है। डेटा मॉडल डेटा को ऑर्गेनाइज तथा स्टोर करता है, है ना। किस तरीके से सारे डेटाबेस के अंदर में टेबल्स जो हैं वो डेटा को स्टोर कर रहे हैं, उनका स्ट्रक्चर कैसा होगा, है ना, उनको स्टोर करने का लॉजिक क्या है। कि मान लो एक पहला टेबल है, उसमें हमने एम्प्लॉय के मात्र नेम और उसके एम्प्लॉय आईडी को ही हमने स्टोर किया। दूसरा जो टेबल होगा उसमें हम लोग एम्प्लॉय का father's name, mother's name, address को स्टोर करते हैं। तीसरा जो टेबल होगा, तो ये जो लॉजिक है, है ना, तो ये लॉजिकल स्ट्रक्चर जो होता है और टेबल्स के मध्य जो रिलेशनशिप्स होते हैं उनको दर्शाने वाला जो मॉडल होता है वो DATABASE MODEL कहलाता है। कितने प्रकार के होते हैं ये DATABASE MODEL? Relational data model, network data model, hierarchical data model. तो हम लोग आज देखने वाले हैं रिलेशनल DATABASE MODEL. तो इसमें क्या होता है, जैसे कि एक टेबल है डिपार्टमेंट, ठीक है। और ये है एक प्रोफेसर टेबल है और एक कोर्स टेबल है। तो देखिए डेटाबेस में ये तीन टेबल बनाए गए हैं, है ना। पहला जो टेबल है डिपार्टमेंट नाम का, उसमें आ, आ, क्या बोलते हैं, उनका आईडी है, मान लेते हैं नंबर है करके, एम्प्लॉय मतलब डिपार्टमेंट आईडी है समझ लेते हैं, डिपार्टमेंट आईडी वन टू इस तरीके से। और यहाँ पर डिपार्टमेंट का नाम है C A C M O M likewise. और उसी तरीके से यहाँ पर ये जो दो फील्ड है वो दूसरे टेबल में स्टोर्ड है, है ना, डिपार्टमेंट का नंबर और, और एम्प्लॉय मतलब डिपार्टमेंट आईडी और नाम, साथ ही साथ डिपार्टमेंट नंबर और वो कोर्स। तो देख सकते हैं ये दोनों टेबल आपस में कैसे रिलेट हुए, क्योंकि ये जो दो कॉलम है वो इस टेबल में भी है। उसी तरीके से देखिए यहाँ पर एक जो टेबल है ना, course number, department number, professor ID, तो देखिए इसमें एक जो फील्ड है, एक जो कॉलम है वो यहाँ पर कॉमन है। तो सारे के सारे डेटाबेस के अंदर ये जो टेबल्स होते हैं वो किसी न किसी फील्ड को लेते हुए एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं, रिलेशन है ना, आ, किसी रिलेशन में होते हैं, इसीलिए इसको रिलेशनल DATABASE MODEL कहते हैं। क्यों कहते हैं? डेटाबेस में जो नंबर ऑफ टेबल्स होंगे वो एक दूसरे से किसी न किसी तरीके से वो इंटरलिंक्ड रहेंगे। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर कि जो दो फील्ड हैं इस पहले टेबल के, वो मुझे इस टेबल में ये दोनों फील्ड मिल रहे हैं। उसी तरीके से डिपार्टमेंट नंबर वाला जो कॉलम है वो मुझे एक कोर्स नामक टेबल में दिख रहा है। तो ये होता है रिलेशनल DATABASE MODEL. इस DATABASE MODEL को सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसमें डेटा को टेबल के रूप में स्टोर किया जाता है, उसी टेबल को डेटाबेस की भाषा में रिलेशन कह बोला जाता है, इसलिए इसका नाम रिलेशनल DATABASE MODEL रखा गया है। इस मॉडल में यूनिक फील्ड को की बोला जाता है और उसी के ज़रिए ही टेबल को जोड़ा जाता है। इस मॉडल का प्रस्ताव ई एफ कॉर्ड ने 1970 में दिया था। ठीक है, तो देख सकते हैं कुछ फील्ड जो हैं यूनिक होते हैं, लाइक डिपार्टमेंट नंबर है ना, ये भी टेबल डिपार्टमेंट नंबर दोनों कॉलम जो है कॉमन है, तो ये की कहलाता है जो यूनिक होता है, प्राइमरी की। तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने समझा DATABASE MODEL होता क्या है और उसके टाइप्स, और उसमें हमने रिलेशनल DATABASE MODEL को आज समझा। Thank you.